राधे कृष्णा फ्रेंड्स, तो वेलकम करती हूँ अपने यूट्यूब चैनल पे, जहाँ पे हम kanha ji related craft videos बनाते हैं। तो आज हम बनाने जा रहे हैं एक वेलवेट की बहुत ही सुंदर सी ड्रेस, जिसको हम दो डिफरेंट वेज में पहना सकते हैं अपने thakur ji को। तो आइए देर ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। और इस ड्रेस में जो है टोटल फाइव पीस रहेंगे। और आज की जो ड्रेस है वो मैं बना रही हूँ एक दो नंबर के thakur ji के लिए। तो आप अपने thakur ji के मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग आप इसको इजीली बना सकते हो। और इसको अगर आपने चार, पाँच या छः नंबर में बनाना सीखना है तो इसका जो है लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको डाला हुआ है, तो वहाँ से चेकआउट कर सकते हो। अदरवाइज़ एंड स्क्रीन पे भी मैंने वो वाली वीडियो लगाई हुई है, जब ये वीडियो ख़त्म होगी तो एंड में आपको वो वीडियो का लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ से भी देख सकते हो। तो आइए देर ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे पास जो ड्रेस है वो टोटल फाइव पीस में रेडी होगी। इसके एक नहीं, दो नहीं, बल्कि फाइव पीस होने वाले हैं टोटल। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने लिया है एक फैब्रिक जिसकी मैंने एक स्ट्रिप कट कर ली है दो नंबर के thakur ji के हिसाब से। ये मैंने लिया है साढ़े तीन इंचज़ की विड्थ और इसकी जो लेंथ मैंने ली है वो ली है ट्वेंटी सिक्स इंचज़ की। तो फर्स्ट ऑफ ऑल क्या मैंने क्या करना है कि एक बुकरम की पट्टी लेनी है एक इंचज़ की, एक इंचज़ लेंथ ट्वेंटी सिक्स सेम रहेगी। उसको इस तरह से रखना है, यहाँ से जो हमारी विड्थ वाली साइड है इस तरह से रखा, नीचे वाले घेरे में इसको ऐड कर देना और यहाँ से हल्का हल्का इसको फोल्ड कर देना है फिनिशिंग के लिए। तो ये हम कर लेते हैं फटाफट से। तो ये देखिए बैक साइड से इस तरह की हमारी जो है पट्टी की लुक आ जाएगी। अब मैंने क्या करना है, इसको जो दोनों साइड्स हैं हमारी उसको भी फोल्ड करना है, प्लस एक वेलक्रो टेप का पीस लिया है मैंने, तो दोनों साइड्स में एक एक पीस को लगा देंगे। एक हमारा ऊपर वाली साइड में आएगा ड्रेस के और एक नीचे वाली साइड में, इस तरह से। तो ये देखिए ये वाला भी हम अटैच कर देते हैं इसके साथ ही। तो ये वाला पीस भी हमारा जो है कंबाइन हो गया है इसके साथ। तो दोनों साइड के दोनों पीस जो है हम अटैच कर लेते हैं वेलक्रो टेप के। ना वेलक्रो टेप लगाने के बाद हमने इसका ड्रेस का जो घेरा है वो रेडी करना है। तो उसके लिए हमने एक यही स्ट्रिप जो हमने रेडी करके रखी हुई है बुकरम लगाकर, उसी को लेना है। उसके में बड़ी बड़ी प्लेट्स डालनी है इस तरह से, क्योंकि हमारे thakur ji सिर्फ दो नंबर के हैं और हम जो है स्ट्रिप हमने ली है ट्वेंटी सिक्स इंचज़ की। तो उसके हिसाब से इस तरह से मैंने स्ट्रिप्स में बड़ी बड़ी चुनटें डाली और नज़दीक नज़दीक में इस तरह से चुनटें उनको सेट करना है इस तरह से। तो सभी चुनटें आप एक साथ भी सेट कर सकते हो, अदरवाइज़ हाफ हाफ करके आप जो है स्टिच लगा लीजिए। तो ये मैंने चुनटें सेट करी, इन पे स्टिच लगाया, फिर से मैंने और चुनटें डालनी है और फिर से स्टिच लगा देना है। तो एक प्रॉपर राउंड शेप में आपके पास घेरा रेडी हो जाएगा इसका।
नाउ आप देख सकते हो, अब मैंने ये देखिए राउंड शेप में बिल्कुल जो है घेरा बनकर रेडी हो गया और यहाँ पे मैंने वेलक्रो टेप लगाई हुई है, ये देखिए। तो बहुत ही सुंदर सा ये घेरा बना है। अब हमने इसमें जो है लटकन वाली डोरी जो होती है वो डालनी है ताकि इसको में हम जो है एडजस्टेबल हो जाए और हम अपने thakur ji को इजीली पहना पाएँ। तो इसके लिए मैंने क्या किया, वेलक्रो को खोला और यहाँ से एक स्ट्रिप ली है मैंने। इसकी जो विड्थ है वो मैंने ढाई इंचज़ की और लेंथ हमने लेनी है जितने भी साइज़ का हमारा घेरा जो है ये वाला अंदर वाला साइड जो है रेडी होती है उतने साइज़ की लेंथ की मैंने एक स्ट्रिप ली है। उसके बाद मैंने क्या किया, इस तरह से हल्का सा स्ट्रिप को फोल्ड किया, यहाँ पे इस तरह से रखेंगे हम इसको उल्टा करके, ये घेरा मैंने सीधा रखा हुआ है। यहाँ पे एक बाउंड्री में स्टिच लगाएंगे। उसके बाद मैंने इसको इस तरह से चेंज किया और नीचे वाली साइड में मैंने इसको फोल्ड करके फिर से अनदर फोल्ड कर देना है फिनिशिंग के लिए। तो ये इस तरह से जो है यहाँ पे बन जाएगा और इसमें हमने लटकन वाली डोरी को इंसर्ट कर देना है। ध्यान से देखिए, मैंने इस तरह से ये वाला फैब्रिक रखा, ये वाला मेरा घेरा है, ये वाला फैब्रिक रखा। ये पहले तो एक स्टिच यहाँ पे लगा के इसको रेडी कर लेंगे। उसके बाद यहाँ से जब ये कंबाइन हो जाएगा इस तरह से हम इसको नीचे वाली साइड लेके जाएंगे और यहाँ से भी हल्का सा फोल्ड करते हुए यहाँ पे इस तरह से रखेंगे और स्टिच लगा देंगे और इसमें हम डोरी इंसर्ट कर लेंगे। ना ये देखिए कुछ इस तरह से हमारा जो घेरा कंप्लीट हो जाएगा। तो ये हमारा फर्स्ट पीस जो है वो रेडी हो गया है बनकर। सेकंड पीस में हमने बनानी है कैप। तो कैप बनाने के लिए सिंपली हमने फैब्रिक लेना है। फैब्रिक एक स्मॉल साइज़ की स्ट्रिप लेनी है। उसके वन साइड में मैंने हेमिंग करनी है इस तरह से। हेमिंग करके मैंने इसको उल्टा करना है इस तरह से और यहाँ से कैप की शेप में हमने इसको स्टिच लगाना है। तो जैसे ही हम स्टिच लगाएंगे और एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर देंगे। तो ये देखिए ये वाली हमारी है कैप, इसको सीधा करेंगे तो ये कैप बनकर जो है रेडी हो जाएगी। ये टू पीस हमारे बनकर रेडी हो चुके हैं। थर्ड पीस में हमने बनाना होता है एक मफलर। मफलर के लिए भी हम पी स्मॉल साइज़ का पीस लेंगे। पीस उतना जितना हमारे thakur ji की नेक से होता हुआ नीचे दोबारा आ जाए उतनी ही लेंथ का हमने पीस लेना है। और इसकी जो विड्थ है वो तीन से चार इंचज़ तक की आप ले सकते हो। और इसमें मैंने क्या किया, इसको मैंने उल्टा रखा डबल फोल्ड करके। आ, फिर मैंने क्या किया, तीन साइड्स में मैंने स्टिच लगाकर इसको सीधा करना है। तीन साइड्स में स्टिच लगाया और इसको मैंने फिर सीधा कर लेना है। तो जब हम सीधा करेंगे और फिर से जो आ, हमारा होल है, होल वाली साइड, ओपन साइड हम जो हमारी है उस पर भी हम स्टिच लगा के उसको कवर कर देंगे। तो ये देखिए ये जो है हमारा मफलर बनकर रेडी हो गया है और इसके अनदर साइड पे भी हम स्टिच लगा देंगे इसको सीधा करके।
तो ये मफलर जो है हमारा थर्ड पीस था वो बनकर रेडी हो गया है। अब हम बनाएंगे पैंट। तो पैंट बनाने के लिए मैंने लिया है एक फैब्रिक, उसकी हमने जो स्ट्रिप है उसकी जो लेंथ है वो हमने लेनी होती है अपने thakur ji के मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग। जितना भी हमारे thakur ji का राउंड बैठता है उससे दो या एक डेढ़ इंच ऐसे फालतू आप ले लीजिए, क्योंकि हेमिंग में वो चला स्टिच में वो चला जाता है हेमिंग वगैरह के चक्कर में। तो उसमें हमने क्या करना है, एक साइड को हमने हैम करना है और दूसरी साइड में थ्रेड इलास्टिक को साथ में इंसर्ट करके हेमिंग का स्टिच लगाना है। तो एक साइड का मैंने स्टिच सिंपल लगाया, दूसरे साइड के स्टिच में मैंने इलास्टिक इंसर्ट करना है। तो सिंपल स्टिच तो मैं लगा चुकी हूँ एक साइड में, दूसरी साइड में मैंने थ्रेड इलास्टिक लिया है। ये देखिए स्ट्रेचेबल होता है थ्रेड इलास्टिक, आपको मार्केट में इजीली दो तीन रुपये मीटर के हिसाब से मिल जाएगा। और इसका मैंने इस तरह से इलास्टिक को मैंने एक कॉर्नर पे रख देना है ताकि ये स्टिच के बीच में ना आए। और इस तरह से मैंने इसको स्टिच लगाकर इलास्टिक को डाल देना है। फिर हमने क्या करना है, इलास्टिक को thakur ji की कमर के जितना ही रखकर बाकी का खींच कर इसको नोट लगा देना है और बाकी का जो इलास्टिक कट करके रख लेना है। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले इलास्टिक कट कर लेते हैं खींच कर। इलास्टिक हमने खींच लिया है। अब हम क्या करेंगे, इन दोनों एंड्स को बैक साइड से हम इस तरह से स्टिच लगाएंगे। तो ये देखिए इस तरह से मैंने रखा दोनों साइड्स को और यहाँ पे इस तरह से मैंने स्टिच लगा लेना है। और अब जो मैंने स्टिच लगाया है उस मैंने साइड को मिडल में रखना है, जैसे कि हमारी पैंट्स वगैरह में होता है तो उसी हिसाब से ये स्टिच हमने इस तरह से बीच में आएगा हमारा। यहाँ पे हम वी स्टिच लगाएंगे इस तरह से और ये इसको कवर कर देंगे और एक्स्ट्रा यहाँ पे जो भी फैब्रिक बचेगा ऊपर वाला वो हमने कट कर देना है। तो ये देखिए ये मैंने लगाया वी स्टिच. अब हमने वी स्टिच को कंप्लीट किया, देन हमने एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर देना है। ये वाला जो एक्स्ट्रा फैब्रिक था हमारा कट कर देंगे तो ये पैंट बनकर रेडी हो जाएगी और इसको हम सीधा कर लेंगे। ये था आज का हमारा फोर्थ पीस। ना बारी आती है फिफ्थ पीस की, लेकिन उसके लिए अभी मेरे पास टाइम नहीं है तो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बनाना सिखाती हूँ। उसकी मैं वीडियो मतलब पार्ट नंबर टू बना दूँगी इसी ड्रेस वीडियो का। तो ये वो हो गया हमारी चोली। तो चोली को आप सिंपली स्ट्रिप वाली भी बना सकते हो, अदरवाइज़ पैंट के साथ शर्ट स्टाइल में जो बनाना चाहते हो उसकी वीडियो मैं कल अपलोड करूँगी। तो आज के लिए इतना ही। आ, हाँ, इसमें दो स्टाइल डिफरेंट स्टाइल्स इस तरह से थे, जैसे कि एक में हम पहना लेते हैं चोली घेरा, घेरे के साथ ऊपर वाली शर्ट जो मैं कल बताऊंगी आपको, उसके साथ मफलर हम पहना लेते हैं इस तरह से thakur ji को।
और एक ऊपर कैप। अगर आप घेरा नहीं पहनाना चाहते तो घेरे की जगह जगह पे आप पहनाइए पैंट, पैंट के साथ ऊपर चोली, मतलब जो हम कल सीखेंगे, और इसका जो है मफलर और देन कैप। तो विंटर्स के लिए ये बहुत ही सुंदर सी ड्रेस है, प्लस दो डिफरेंट वेज में पहनाई जाती है, तो इसलिए इजी हो जाता है आपको thakur ji के लिए ऑर्गेनाइज़ करना या ये ड्रेस बनाना, क्योंकि इसको दो डिफरेंट वेज में पहनाया जाता है। तो आज की वीडियो कैसी लगी, प्लीज़ इस अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में इसी की ड्रेस की चोली के साथ। राधे राधे।